दोस्तों, तारक मेहता शो में जिस फैमिली पर सबसे ज़्यादा शक किया जा रहा था कि ये लोग चोरी करने के इरादे से गोकुलधाम सोसाइटी में आए हैं, लेकिन अब यहाँ पर काफ़ी सारा ड्रामा हुआ है और ये सामने चीज़ आई है कि भक्ति को सपना आया था कि गणेश जी उसके साथ आकर उसके साथ डांस करने वाले हैं और भक्ति की इसी श्रद्धा को देखते हुए वो गोकुलधाम सोसाइटी में वहीं गणेश जी के पास ही रहना चाहते थे। लेकिन दोस्तों, दूसरी तरफ़ गोकुलधाम वालों को यकीन ही नहीं आ रहा था कि भक्ति और उसकी फैमिली सच बोल रहे हैं। लेकिन अभी धीरे धीरे जैसे जैसे उनके बारे में चीज़ें सामने आ रही हैं तो उनको भी विश्वास आता जा रहा है और यहाँ पर ऐसा दिखाया जाता है कि जो माधवी है वो भिड़े के खिलाफ जाकर भक्ति का साथ देने के लिए रेडी हो जाती है। तो मतलब ये काफ़ी बड़ी बात है। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि पूरी गोकुल धाम वालों को यकीन आ चुका है कि जो भक्ति और उसकी फैमिली है वो सही बोल रहे हैं। तो हाँ गाइस, मुझे भी ऐसा लग रहा है कि इस स्टोरी में जो भक्ति और इसकी फैमिली है वो बिल्कुल सही बोल रहे हैं। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लो ताकि आने वाली अपडेट्स आप मिस ना कर पाओ।